Hello and welcome to my channel digital learning 29। और आज का हमारा टॉपिक है python. तो python के बारे में पढ़ने से पहले एक सवाल आपके लिए। हमारा कंप्यूटर इतना वर्सेटाइल है कि वो हर एक रिजल्ट को इतना एक्यूरेटली और इतना एफिशिएंटली देता है, कैसे देता है? सोचिए जरा इस पे। आपने कभी सोचा होगा इस बारे में ये कैसे देता है? अगर आपने नहीं सोचा तो मैं इसका एक आंसर आपको देता हूँ। सबसे पहली चीज कि हमारा कंप्यूटर रन करता है सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस पे। वो इंस्ट्रक्शंस क्या होते हैं उसे हम लोग एक नाम देते हैं जिसे कहते हैं प्रोग्राम। ठीक है, ये प्रोग्राम ही हमारे कंप्यूटर को एग्जैक्टली वर्क करने में मदद करता है। उसे पता होता है कि कौन कौन सा इंस्ट्रक्शंस हमको फॉलो करना है। ठीक है, उन्हीं इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए वो वर्क करता है। तो ये जो प्रोग्राम हम लोग लिखते हैं इसके लिए एक language की जरूरत पड़ती है जिसे हम लोग बोलते हैं programming language. तो ये programming language हमारे पास बहुत तरह के हैं, जैसे कि C, C++, जावा, फिर हमारे पास python। ये सारे हमारे एक programming language है। तो हमारा python भी एक तरह का programming language है। देखिए जैसा कि इसमें लिखा हुआ है Python is a very popular programming language. तो ये क्यों है इतना पॉपुलर, इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करते हैं। इसकी पॉपुलर होने का सबसे बड़ा कारण है ये फ्री टू यूज है, सिंपल इंस्ट्रक्शंस है इसके, प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, पोर्टेबल है, ठीक है, इजी टू लर्न है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि GUI based ये वर्क करता है। तो इससे क्या होता है कि हमारे लिए ये प्रोग्राम को यूज करना काफी फ्लेक्सिबल हो जाता है। और कोई भी चीज अगर हमारे लिए फ्लेक्सिबल है तो हम उसकी पॉपुलैरिटी अपने आप बढ़ा देते हैं। कैसे बढ़ा देते हैं? सिंपली हम यूज करते हैं, लोगों को भी उसके लिए रेफरेंस देते हैं कि आप इस programming language को यूज कीजिए, ये programming language हमारे लिए काफी सिंपल है और इजी टू यूज है। तो चलिए कुछ और भी जानते हैं इस programming language के बारे में। तो देखिए, जैसे कि हम जाने कि ये एक बहुत ही popular programming language है और इसकी हिस्ट्री क्या कहती है कि ये 1989 में फर्स्ट टाइम इस पे रिसर्च हुआ। ठीक है, ये कहाँ हुआ? National Research Institute for Mathematics and Computer Science. ये कहाँ पे है? नेदरलैंड में है। तो इसका सबसे पहले हमारे पास जो ये आया, इन्वेंट हुआ, वो 1991 में हुआ। इसे किसने बनाया? तो बनाया वीडो वैन रोजैम ने। ये थे इसके इन्वेंटर जिन्होंने ये programming language बनाया। 1991 में इसने पहले हमारे लिए ये language आया। इसको और थोड़ा इम्प्रोवाइज करके इसे 1994 में फिर से python 1.0 के नाम से पब्लिश किया गया और उसको जो है यूज करना और भी ज्यादा फ्लेक्सिबल और इजी हो गया। और दिन ब दिन इसकी पॉपुलैरिटी क्यों बढ़ती गई? क्योंकि इसमें जो है इंग्लिश के जो इंग्लिश के जो वर्ड्स होते हैं उनको यूज करके हम लोग इसको सिंपल language में प्रोग्राम कर सकते हैं। और ये एक तरह का बहुत ही हाई लेवल programming language है। हाई लेवल वो language होते हैं जो कि ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल होते हैं, हमारे लिए अंडरस्टैंडेबल होते हैं, इसलिए करके ये ज्यादा फ्लेक्सिबल भी हो गया। उसके बाद और अच्छी बात क्या है कि python एक तरह का ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming language है। और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming language का सबसे अच्छा चीज क्या होता है कि ये ज्यादा एम्फेसाइज करता है डाटा एंड ऑब्जेक्ट पे रेदर देन प्रोसीजर। हमारे इसमें प्रोसीजर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, रियल टाइम ऑब्जेक्ट्स का जो है इसमें सबसे ज्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है। ठीक है, हर एक चीज उस पर ही वर्क करता है, इसलिए करके ये ज्यादा कह सकते हैं ज्यादा इंटरैक्टिव है, ज्यादा अच्छा language है, यूज कर आसान है यूज करना। ऐसे तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming language में हमारा उप्स भी आता है, C++ जिसे हम लोग बोलते हैं, ठीक है, पर ये ज्यादा इजी है। इसका इजी होने का एक और भी रीजन हम कह सकते हैं कि इसमें जो हमारा सेट ऑफ कोड होता है वो काफी कम हो जाता है, क्योंकि इसका लाइब्रेरी का साइज बहुत बड़ा है। इसमें लाइब्रेरी में काफी कुछ हमारे पास स्टोर है, ठीक है, बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस का डिटेल्स इसमें हमारे लाइब्रेरी में इसमें मिल जाता है, जिससे हमें कोडिंग के लिए काफी कम लाइन में ज्यादा कुछ हम लोग वर्क कर पाते हैं। तो ये एक रीजन है इसका इतना पॉपुलर होने का। और कुछ एप्लीकेशंस है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि हमारा सबसे पहला है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में हम इसका यूज करते हैं। फिर गेमिंग डेवलपमेंट के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं। रोबोटिक्स, वेब स्क्रैपिंग मतलब हार्वेस्टिंग ऑफ डाटा हम लोग वहां पे यूज कर सकते हैं। फिर मशीन language को डेवलप करने के लिए हम लोग यूज कर सकते हैं। फिर डाटा एनालिसिस के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं। वेब डेवलपमेंट जो आज के समय में सबसे पॉपुलर चल रहा है। फिर साइंटिफिक कंप्यूटिंग के लिए भी, जैसे अगर अर्थक्वेक से रिलेटेड हमने एक डिवाइस बनाया, उसके लिए कोड्स लिखने हैं तो आप python में इसमें लिख सकते हैं। फिर हमारा आ गया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो कि एक अपने आप में बहुत बड़ा आविष्कार है। और अच्छी बात क्या है कि हम ऐसे डिवाइसेस भी पे भी इसका programming कर सकते हैं जो फेस डिटेक्शन के लिए या कलर डिटेक्शन के लिए यूज होता है। तो ये सब इसके काफी अच्छे अच्छे एप्लीकेशन है हमारे इस programming language के, जो कि इसको इतना पॉपुलर बना देता है। तो इस वजह से आज मैं ये वीडियो आपके लिए लेकर के आया हूँ python के ऊपर। और डिटेल्स में जाना है कैसे इसको इंस्टॉल करते हैं, ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then bye bye.